नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका करंट अफेयर एनालिसिस की सीरीज़ में। और आज है 9 मई 2020। तो आज देख लेते हैं हम कौन-कौन से अपने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले है एक stringency index, जिसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने तैयार किया हुआ है। दूसरा टॉपिक है Kailash Mansarovar Yatra से संबंधित, इसको हम थोड़ा डिटेल में देखेंगे। तीसरा है हाल ही में सुंदरबन डेल्टा में जो Tiger रिजर्व स्थापित हुआ है या वो हो रखा है पहले से ही, वहाँ अभी टाइगर्स की संख्या 88 से 96 हो गई है, यानी 8 Tiger बढ़ गए हैं। तो हम लोग टाइगर्स के बारे में चर्चा करेंगे, Project Tiger क्या है, NTCA क्या है, Tiger रेंज कंट्रीज़ क्या हैं, कैसे काम करते हैं ये लोग, क्या है Tiger दिवस, तो हम इन सब के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। तो चलिए हम अपना पहला इंपॉर्टेंट आर्टिकल स्टार्ट करते हैं, that is stringency index. Stringency एक इंग्लिश का शब्द है जिसका मतलब होता है कि कोई भी चीज़ कितनी कठोरता से लागू हो रही है। स्ट्रिंजेंट का मतलब होता है कठोर, मतलब कुछ ऐसा कठोर जो नियम कानून, जब, अ, नियम कानूनों की कठोरता की बात करते हैं तो हम लोग स्ट्रिंजेंट बोलते हैं, स्ट्रिंजेंट रूल एंड रेगुलेशंस, यानी कठोर नियम एवं कानून। तो ठीक वैसा ही है। एक्चुअल में इस इंडेक्स को लागू करने का या बनाने का उद्देश्य क्या है, इस इंडेक्स को बनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि जिन जिन देशों में लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट किया गया है उन देशों में वो लॉकडाउन कितना स्ट्रिक्ट था या कितना स्ट्रिंजेंट था, ठीक है, यानी कितना स्ट्रिक्ट या कितना स्ट्रिंजेंट था, और उसे स्प्रेड जब आउटब्रेक हो रहा था, जब उस देश में कोरोना वायरस फैल रहा था, तो उसे स्प्रेड की किस स्टेज में लागू किया गया था, किसको, लॉकडाउन को। तो इन दो बातों को ट्रैक करने की कोशिश करता है। कौन-कौन सी, कि वो कितने कठोर लॉकडाउन लगाया था उसने और स्प्रेड होने की किस स्टेज में उसने लॉकडाउन को लगाया था। ये जो इंडेक्स है, ध्यान रखने वाली बात यह है, यूपीएससी हो सकता है किसी सवाल पूछे, लेकिन उम्मीद कम है, लेकिन फिर भी आप जानकारी के लिए जानते रहिए कि 17 इंडिकेटर्स का यूज़ करता है, जिससे ये पता लगता है कि उस गवर्नमेंट का लॉकडाउन के लिए क्या रिस्पॉन्स रहा है, ठीक है। और ये जो इंडिकेटर्स हैं उनमें से कुछ चीज़ें ये सोचते हैं, आ, ये देखने का प्रयास करते हैं कि जैसे स्कूल है, वर्क प्लेस का बंद करना है, पब्लिक इवेंट्स का रोकना है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को रोकना है, स्टे एट होम पॉलिसीज़ क्या हैं, तो इन सब चीज़ों के आधार पर कुल मिलाकर ये 17 इंडिकेटर हैं, 17 इंडिकेटर्स यानी संकेतक हैं। इन 17 संकेतकों पर ये चर्चा करता है, बात करता है। अक-, और ये इसकी रेंज कितनी है, तो रेंज ये 0 से 100 के बीच में है। यदि कोई देश 0 स्कोर पर है या कम स्कोर है इसका, इसका मतलब है कि वहाँ लॉकडाउन उतना स्ट्रिक्ट नहीं था। यदि किसी देश में 100 स्कोर आ रहा है तो इसका मतलब है कि वहाँ लॉकडाउन बहुत स्ट्रिक्ट था। इसका मतलब higher index score indicates higher level of stringency, यानी जितना अधिक आपका स्कोर होगा, 100 अधिक होता है, 0 कम होता है, तो जितना आपका अधिक स्कोर होगा अंदाज़ा लगाया जाएगा कि आपके यहाँ कितना कठोर लॉकडाउन था।
इंडिया के बारे में की फाइंडिंग क्या है, इंडिया के बारे में मुख्य निष्कर्ष क्या बताए हैं, तो इंडिया के बारे में बताया है कि इंडिया में जो लॉकडाउन लगाया गया था वो वास्तव में विश्व के कठिनतम लॉकडाउन में से एक है, ठीक है। और जब से लॉकडाउन लगाया है, 25 मार्च से जनरली स्टार्ट हुआ था, 25 मार्च से पहले से ही, बल्कि 22 मार्च से जब से जनता कर्फ्यू लगाया गया था, तभी से भारत में टफेस्ट लॉकडाउन लगाया गया है विश्व को एक तरीके से। और वो 20 अप्रैल तक लगातार चलता रहा, जब तक कि 20 अप्रैल तक कुछ छूट नहीं दे दी गई, ठीक है। तो ये था stringency index जिसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने तैयार किया, ये बात ध्यान रखें बस। Kailash Mansarovar Yatra अभी लिंक रोड था, जिसे Kailash Mansarovar Yatra के लिए एक लिंक रोड बनाया गया है। इस लिंक रोड को हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इनॉग्रेट किया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, तो इसलिए Kailash Mansarovar Yatra चर्चा में बनी हुई है। Kailash Mansarovar Yatra वैसे भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी भी किसी भी एग्जाम में पूछ ली जाती है, क्योंकि इससे संबंधित जो दर्रे हैं, जैसे लिपू लेक है, यानी लिपू लेक दर्रा है, जोजिला दर, सॉरी लिपू लेक दर्रा है, और जो नाथुला दर्रा है सिक्किम का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ आप फिगर में बहुत क्लियरली देखते चले। हम लोग एक फिगर और देखेंगे जो हमने फॉरेन जो एक्सटर्नल मिनिस्ट्री से लिया है, विदेश मंत्रालय का फिगर है वो, विदेश मंत्रालय ही, क्योंकि इस Kailash Mansarovar Yatra को ऑर्गेनाइज कौन करता है, विदेश मंत्रालय करता है प्रतिवर्ष। ये बात ध्यान रखें क्योंकि शायद ही ऐसी चीज़ें बताने में लोग हिचकिचाते हैं, लेकिन यूपीएससी हो सकता है पूछ ले कि कौन इस विदेश मंत्र, कौन इसको Kailash Mansarovar Yatra को ऑर्गेनाइज करता है, यानी कौन चलाता है, तो प्रतिवर्ष इसे विदेश मंत्रालय चलाता है। आप इस फिगर में बहुत अच्छे से देखते चलें, हालांकि हम एक फिगर भी और भी देखेंगे। क्या है कि यहाँ ये माउंट कैलाश है, यही है मानसरोवर झील, तो इसीलिए इसे मानसरोवर यात्रा बोलते हैं। तो यही है माउंट कैलाश जिसे भगवान शिव का निवास समझा जाता है। और यहाँ एक मानसरोवर झील के पास, मानसरोवर झील के पास ही, क्योंकि यहीं यहाँ मानसरोवर झील है इधर इस, इस साइड, और इधर एक राक्षसताल झील है, और यहाँ ये माउंट कैलाश है। तो यहाँ इस माउंट कैलाश के पास ही एक डोलमा पास है। तो बाई चांस अगर पूछ लिया जाए कि झील कौन कौन सी है, और ये बात ध्यान रखें, बहुत ही क्लियरली ध्यान रखें कि मानसरोवर झील पूर्व में है, जबकि राक्षसताल झील पश्चिम में है। और राक्षसताल झील के आसपास से ही सतलज नदी निकलती है, जबकि मानसरोवर से ब्रह्मपुत्र और जो सिंधु नदी है, इंडस रिवर है, वो निकलती हैं। यानी बहुत इंपॉर्टेंट रिवर जो है इंडिया की, वो यहाँ से निकलती हैं। ठीक, जैसे ये जो दिखाया गया है, एक्चुअल में जो माउंट कैलाश जो पड़ता है वो इंडिया में नहीं पड़ता है, माउंट कैलाश तिब्बत में पड़ता है और तिब्बत चाइना का क्षेत्र में आता है, क्योंकि तिब्बत एक ऑटोनॉमस रीजन है, यानी चाइना के अंडर में तो है तिब्बत, लेकिन उतना कंट्रोल नहीं है चाइना का जितना कि चाइना में अपने ही देश में जितना है।
जैसे कि इससे हमारे हमारे यहाँ अगस्त 2019 से पहले जम्मू, जैसे जम्मू कश्मीर में काफ़ी स्वायत्तता थी, तो उस तरीके का कुछ प्रांत है। हालांकि हमारा तो पूरी तरीके से है, जबकि चाइना ने उस पर कब्जा किया है, हमारा जम्मू कश्मीर हमारा ही है, ठीक है। अब यहाँ से एक चीज़ देखें, इसको क्या देखें कि यहाँ जनरली क्या था कि ये जो ट्रैकिंग रूट था, देखो यहाँ इस फिगर से देखें, इस लाइन के थ्रू, ये पहले ट्रैकिंग रूट था, इसका मतलब व्यक्ति को यहाँ तक पैदल जाना पड़ता था इस रास्ते में। बाकी के रास्तों में तो जैसे तैसे काम चल जाता था, कुछ मोटर जैसे ऊपर वाला मोटरेबल है, नीचे वाला मोटरेबल है, और ये बन रहा था, यहाँ भी मतलब कुल मिला के मोटर चल सकती थी, मतलब बसें चल सकती थी, वाहन चल सकते थे। लेकिन ये वाला रूट था, ये ट्रैकिंग रूट था कि वो बहुत ऊबड़ खाबड़ था। इसी स्थान पर बीआरओ ने, यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है, क्योंकि सीमा संग सीमाओं के सहारे, इंटरनेशनल बॉर्डर्स के सहारे इंडिया की सड़क बनाता है या कंस्ट्रक्शन का काम करता है, वो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो यहीं इसी मार्ग पर बीआरओ ने अभी रोड लिंक रोड बनाया है। तो इससे क्या है कि इस एरिया में इस एरिया में लिंक स्थापित हो गया, इसीलिए इसे लिंक रोड बोला जा रहा है मानसरोवर के लिए, क्योंकि इस रास्ते को पार करना बुजुर्गों के दम की बात, बस की बात नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि ये ट्रैकिंग रूट था, मतलब पहले लोग पैदल जाना जाना पड़ता था। ये जो लिंक रोड है ये यही क्या करेगा, ये लिंक रोड इस धरचूला से जाता है, ध्यान रखें ये नाम है धरचूला, इस धरचूला से जाता है और धरचूला उत्तराखंड के पिथौरागढ़ ज़िले में है। यहाँ से स्टार्ट होता है और ये इस पर जो प्लेसेस हैं, साइट्स हैं, ये ज़रूर ध्यान रखें कि नॉर्थ टू साउथ या साउथ टू नॉर्थ यूपीएससी पूछ सकती है। इस धरचूला से जाता है, फिर धरचूला होते हुए तबाघाट, तबाघाट से फिर ये नारायण आश्रम जाता है, फिर उसके बाद सिरखा जाता है, उसके बाद गाला जाता है, और ये काला पानी जो नेपाल का भारत से विवाद रहता है, नेपाल फालतू में विवाद पैदा करता है, हालांकि विवाद का विषय नहीं है, ठीक है। तो काला पानी वाला मैटर भी यही है, ये काला पानी, और काला पानी के जस्ट ऊपर ये है लिपुलेख। तो ये लिपुलेख एक्चुअल में उत्तराखंड, यानी इंडिया का उत्तराखंड, नेपाल और चाइना, चाइना का तिब्बत, तिब्बती क्षेत्र, तो कुल मिलाकर के ये तीनों देशों का ट्राई जंक्शन है, कहाँ? लिपुलेख पास। तो ये काफ़ी स्ट्रेटजिक पॉइंट भी है, यानी भू रणनीतिक दृष्टि से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पॉइंट पर कंट्रोल करना भी जरूरी है। इसीलिए यहाँ तक रोड लिंक स्थापित करना न सिर्फ मानसरोवर यात्रा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ये पैदल पैदल रूट था, बल्कि इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का यहाँ कब्जा होना बहुत ज़रूरी है। इंडिया की यहाँ तक पहुँच होना हर समय बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चाइना, कोई पता नहीं चाइना का क्या भरोसा है, कुछ भी करने बैठता है, जैसे डोकलाम इशू कर दिया था उसने 2017 में, बेवकूफ़ कहीं का। अब देखते हैं कि चर्चा में क्यों था, चर्चा में क्यों था तो हम लोगों ने देख लिया कि चर्चा में क्यों था। चर्चा में होने का कारण यह है कि हाल ही में डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने इस मानसरोवर लिंक रोड को अभी इनॉग्रेट किया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। और ये लिंक रोड किसने बनाया है ये बात ध्यान रखें, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। वैसे भी इंटरनेशनल बॉर्डर्स के सहारे, इंडिया के इंटरनेशनल बॉर्डर्स के सहारे जो भी सड़क, जो भी संगठन सड़क बनाता है वो बीआरओ ही बनाता है।
उसका नाम बी आर ओ है। इस बी आर ओ का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसको 1960 में स्थापित किया गया था, सात मई 1960 को, ठीक है। अब चलिए इस लिंक रोड के बारे में बात कर लेते हैं। हम लोगों ने भी क्या देखा था, ये जो लिंक रोड है जो बनाया गया है ये किसको कनेक्ट करता है, धरचूला को या लिपुलेख पास को। ऊपर से आते आएंगे अगर हम इस फिगर में, तो लिपुलेख हमने फिगर देखा है, ठीक है। आप लोग फिर से वीडियो पॉज करके दोबारा देख सकते हो। लिपुलेख से कनेक्ट करते हुए ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर कहीं भी चले जाओ। जैसे यहाँ लिपुलेख है तो नीचे से यहाँ आ जाओ धरचूला तक। ये धरचूला कहाँ है? ये धरचूला उत्तराखंड के पिथौरागढ़ ज़िले में है। तो ये इसको कनेक्ट करता है, ठीक है। <clears throat> और ये जो लिपु लिपुलेख पास है मूल रूप से उत्तराखंड में है। उत्तराखंड में लिपुलेख के अलावा माना दर्रा भी है, एक माना पास भी है, एक नीति पास भी है, ठीक है। तो कभी-कभी हम लोग इसे शॉर्ट ट्रिक, उत्तराखंड के दर्रों के लिए तीन दर्रे इंपॉर्टेंट हैं उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड के दर्रों को शॉर्ट ट्रिक से हम लोग कभी-कभी याद कर लेते हैं। इसका नाम है मालिनी, यानी माना, लिपुलेख और नीति। तो नाम क्या रख देते हैं, मालिनी, यानी उत्तराखंड में मालिनी रहती है, ठीक है। मालिनी मतलब माँ से माना दर्रा, ली से लिपुलेख दर्रा, नी से नीति दर्रा। तो दर्रे का नाम ही नीति है, नीति पास, पास माने दर्रा। और यहाँ अगर कहीं ला आता है तो ला का मतलब होता है तिब्बती भाषा में दर्रा, ला का मतलब होता है पास। जैसे बारह लाचा ला, तो बारह लाचा दर्रा, ठीक है। जैसे जेलेप ला, तो जेलेप ला, तो जेलेप तो नाम हुआ, ला का मतलब दर्रा, जेलेपला दर्रा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखें। इसको क्या कहा जा रहा है, इसी को ये जो लिंक रोड स्थापित किया गया, कहाँ किया गया, पूरा का पूरा Kailash Mansarovar Yatra का जो रूट है, जो रूट है पूरा का पूरा रास्ता, उसमें ये स्थापित किया गया है, ठीक है। ये धरचूला, जो धरचूला लिपुलेख है एक्चुअल में क्या है, किसका एक्सटेंशन है, तो पिथौरागढ़, तवाघाट और ये घटीबागढ़ रोड, इसका एक्सटेंशन है। हालांकि पूछे जाने की उम्मीद नहीं है, लेकिन ये ज़रूर पूछ सकता है कि पिथौरागढ़ का कौन सा टाउन है, जो धरचूला टाउन है, जो लिपुलेख से कनेक्ट होता है इस रोड के जरिए, जो अभी अभी बना है, ठीक है। और देखते हैं ये यहाँ से हजारों यात्री मानसरोवर यात्रा के लिए जाते हैं और इस मानसरोवर यात्रा को ऑर्गेनाइज कौन करता है, जैसे हमने शुरुआत में बताया था, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स करती है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स कब तक देखती है, जैसे ये मान लीजिए कि ये इंडिया की बाउंड्री है, ठीक है, तो उत्तराखंड यहीं है, यहाँ फिर नेपाल है इतने में, यहाँ उत्तराखंड है, तो यहाँ है लिपुलेख और इसके जस्ट ऊपर से चीन का तिब्बत वाला रीजन स्टार्ट हो जाता है और मानसरोवर है इस जगह पे, मानसरोवर अगर इस जगह पे है तो इंडिया का जो एक्सटर्नल मिनिस्ट्री है ऑर्गेनाइज तो यही करता है, लेकिन इंडिया का एक्सटर्नल मिनिस्ट्री उन यात्रियों की देखभाल सिर्फ इंडिया के बॉर्डर तक ही कर पाता है, यानी लिपुलेख दर्रे तक ही करता है। फिर उन यात्रियों की देखभाल करने का काम चाइनीज अथॉरिटी यानी कि चाइना के जो प्राधिकरण है या जो भी ऑर्गेनाइजेशन चाइना का इसे लुक आफ्टर करता होगा, देखभाल करता होगा, तो वो चाइना की जिम्मेदारी होती है, क्योंकि वो माउंट कैलाश कहाँ है एक्चुअल में, तिब्बत रीजन में, और तिब्बत किसके कंट्रोल में है, ऑटोनॉमस ही सही, कम कंट्रोल हो लेकिन कंट्रोल किसका है, चाइना का है, ठीक है। तो ये बात आप ध्यान रखें बिल्कुल जी।
आगे हम ये एक्सटर्नल एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री से ही लिया गया है ये मैप, ठीक है। आप इस मैप को देख सकते हैं कैसे, जैसे यहाँ से आप यदि आप दिल्ली से जाते हैं तो दिल्ली से जाओ, काठगोदाम जाओ, अल्मोड़ा जाओ, आप या तो ये रूट ले सकते हो या फिर ये रूट ले सकते हो, ठीक है। हम ये वाला रूट ले रहे हैं। उसके बाद बारचीना जाना है, जागेश्वर जाना है, घाट जाना है, पिथौरागढ़ जाना है, ओगला जाना है, ओगला से फिर जुलाजी जाना है, फिर धरचूला जाना है, फिर तवाघाट जाना है, फिर तवाघाट के बाद नारायण आश्रम जाना है, फिर सिरखा जाना है, फिर गाला जाना है, फिर बूढ़ी जाना है, फिर गुप्ती गुप्ती जाना है, गुप्ती नहीं सॉरी गुंजी, फिर गुंजी जाना है, फिर कालापानी जाना है, फिर नबीधांग जाना है, फिर लिपुलेख जाना है। तो आ गया ना लिपुलेख। अब देखो यहाँ, तो ये तो है लिपुलेख इस जगह पे, तो ये वाला रीजन इधर से नेपाल का, ये वाला इंडिया का, ऊपर वाला चाइना का, ठीक है। अब देखो यहाँ ये है माउंट कैलाश, हम थोड़ा सा फिगर और छोटा करते हैं। ये है माउंट कैलाश, क्या हाँ कहाँ है माउंट कैलाश? ये है माउंट कैलाश। माउंट कैलाश के इधर ये है मानसरोवर, मानसरोवर झील है, ये बात ध्यान रखें ज्योग्राफिकली। ये है राक्षस ताल और ये था डोलमा पास, यानी जो शुरुआत में हम लोगों को देखा था, ठीक है। बाकी हमको और कुछ नहीं जानना है। तो यहाँ से यानी जैसे ही लिपुलेख को इंडिया के लोग जो पिलग्रिमेज हैं या जो तीर्थयात्री हैं जैसे पास करते हैं लिपुलेख को, फिर यहाँ से यहाँ तक पहुँचाने की जिम्मेदारी या उनको देखभाल करने की जिम्मेदारी चाइनीज अथॉरिटी की है। इसीलिए भी चाइना से भारत को बना के रखनी पड़ती है, क्योंकि भारत के यहाँ कुछ सांस्कृतिक हित भी जुड़े हुए हैं, ठीक है, और हिंदुओं के लिए प्रमुख मानी जाती है। ये ये जो लिपुलेख है, वैसे तो कई कई रास्तों के थ्रू इंडिया के लोग जा सकते हैं, कई रास्तों के थ्रू जा सकते हैं। कहाँ? मानसरोवर यात्रा के लिए। हम लोग देख लेते हैं एक बार फिर से, एक मैप बनाएंगे हम लोग, मैप बना के देखते हैं। पता नहीं कैसे छूट गया, सॉरी टाइम लेने के लिए, ठीक है। देखें जैसे ये है, नक्शे में थोड़ी प्रॉब्लम हो तो चलेगी अभी, इतना समझते हैं हम।
ठीक है, ये क्या हुआ, ठीक है, ऐसे समझ लें। अब क्या होगा कि यहाँ है सिक्किम, इस सिक्किम में एक नाथुला दर्रा है, नाथुला दर्रे का नाम है नाथुला। सिक्किम में एक और दर्रा है होने को तो जेलेपला, तो सिक्किम के नाथुला दर्रे होकर के गंगटोक, गंगटोक से तिब्बत राजधानी ल्हासा होते हुए हम माउंट कैलाश तक जाते हैं। तो पहले लोग जनरली क्या होते हैं, जन जिनको मानसरोवर यात्रा करनी होती है उनको राजधानी दिल्ली पहुंचना होता है। फिर दिल्ली में कम से कम उनको दस दिनों तक तैयारी कराई जाती है, उनके देखभाल की स्वास्थ्य की। फिर या तो वो लिपुलेख दर्रे के थ्रू यानी इधर उत्तराखंड के थ्रू पहुंचा दिए जाते हैं इसके थ्रू, या फिर यहाँ फ्लाइट से उनको गंगटोक पहुंचाया जाएगा सिक्किम की राजधानी में, फिर सिक्किम के थ्रू उधर मान मानसरोवर कैलाश के लिए पहुंचा जाएगा। कुछ लोग नेपाल होके भी जाते हैं, तो नेपाल होके भी जाने का रास्ता है। लेकिन मानसरोवर यात्रा जाने के लिए दो रूट बहुत फेमस हैं। एक कौन सा है, एक तो ये नाथुला है सिक्किम वाला, और दूसरा रूट है ये उत्तराखंड का लिपुलेख वाला। ये बात ध्यान रखें। चलिए अब हम बात करते हैं माउंट कैलाश के बारे में थोड़ी सी। तो माउंट कैलाश जैसे हम लोगों ने देख लिया, माउंट कैलाश की जो टोटल हाइट है वो छः हज़ार छः छः हज़ार छः सौ अड़तीस मीटर है और ये ट्रांस हिमालय में पड़ती है। क्योंकि ट्रांस हिमालय में कितनी चोटियाँ हैं, ट्रांस हिमालय में कुल कितनी श्रेणियाँ हैं, चार हैं। जैसे काराकोरम, फिर उसके नीचे आओगे तो लद्दाख, उसके बाद जास्कर, और जास्कर का ही जो साउथ ईस्ट वाला रीजन है वही कहलाता है कैलाश। यानी कुल मिलाकर के यदि हम ऐसे श्रेणियाँ बनाएं तो कैलाश, सॉरी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, और जास्कर का ही ये वाला हिस्सा ऐसे चला जाता है, तो कुल मिलाकर के ऐसे तो नहीं जाएगा इस हिसाब से, सॉरी, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, और ये इधर लद्दाख और जास्कर का ही जो दक्षिणी पूर्वी वाला हिस्सा है ये विस्तृत होकर के कैलाश श्रेणी बनाता है। तो ये कैलाश श्रेणी पर ही ये माउंट कैलाश है, यानी कैलाश पर्वत है, ठीक है, जो तिब्बत में है, तिब्बत में पड़ता है, ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। और इसके जो पूर्व में है या दक्षिण पूर्व में थी, हमने देखा लेक मानसरोवर देखी थी, राक्षसताल देखी थी, और यहाँ से कौन कौन सी नदी निकलती हैं, इंडस नदी निकलती है, सतलज निकलती है, ब्रह्मपुत्र निकलती है, और करनाली या घाघरा भी निकलती है, ठीक है, मानसरोवर के पास से ही। अब देखते हैं हम लोग Tiger पॉपुलेशन सुंदरबन। हाल ही में क्या हुआ है, जैसे हम लोगों ने अभी शुरुआत में देखा था कि चर्चा में क्यों है Tiger की, Tiger क्यों चर्चा में है, तो चर्चा में इसलिए है कि हाल ही में क्या हुआ है, जो सुंदरबन है, सुंदरबन एक Tiger रिजर्व पहले से ही स्थापित है Tiger रिजर्व के रूप में। इंडिया में कुल टोटल पचास Tiger रिजर्व हैं, ये बात ध्यान रखें, ठीक है। यहाँ इस सुंदरबन में अट्ठासी से बढ़कर के जनसंख्या इन टाइगर्स की 2019-20 में कितनी हो गई है? 96 हो गई है। हाल ही में ये डाटा रिलीज़ किया गया था। तो यहाँ पर ऐसी स्थिति में सुंदरबन के डेल्टा में बढ़ना टाइगर्स की जनसंख्या का बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है और ध्यान रखने वाली बात है। तो चलिए हम बात करते हैं सुंदरबन डेल्टा की। तो सुंदरबन डेल्टा है वो लगभग चार हज़ार दो सौ बासठ स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और विश्व का सबसे आ, इंडिया का सबसे ज़्यादा मैंग्रोव क्षेत्र इसी सुंदरबन वाले रीजन में है। अगर एक इकाई के रूप में देखें तो जब से लगभग 2125 स्क्वायर किलोमीटर का यहाँ मैंग्रोव है। सुंदरबन में विश्व के सर्वाधिक बड़ा मैंग्रोव रिजर्व पाया जाता है। यानी सर्वाधिक अगर मैंग्रोव रिजर्व की बात करें पूरे विश्व में तो एज एक यूनिट यानी एक क्षेत्र में ही सुंदरबन में सबसे ज़्यादा मैंग्रोव पाया जाता है। और साउथ एशिया का बहुत बढ़िया इकोसिस्टम, एक यूनिक इकोसिस्टम है। सुंदरबन को अभी रामसर साइट में भी शामिल किया गया था। सुंदरबन एक Tiger रिजर्व भी है, सुंदरबन रामसर साइट में भी शामिल किया गया था। रामसर साइट मतलब आर्द्र भूमि की जो साइट है, हम लोग कभी डिस्कस करेंगे इसको एनवायरनमेंट के लेक्चर में। रामसर साइट में भी शामिल किया गया था। तब इंडिया की रामसर साइट 26 से लेकर के 27 हो गई थी। फिर हाल ही में इंडिया की 10 साइट्स को और शामिल किया गया है, तो अब इंडिया में रामसर साइट की टोटल संख्या सैंतीस हो गई, ये बात ध्यान रखें, ठीक है। और यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में भी ये सुंदरबन शामिल, सुंदरबन का जो डेल्टा है वो शामिल है, और ये बात ध्यान रखें दोनों ही बात। क्यों? क्योंकि ये Tiger रिजर्व भी है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल है और इंडिया की रामसर साइट भी है, सत्ताईसवीं रामसर साइट थी इंडिया की है, ठीक है। अब क्या है कि ये जो सुंदरबन डेल्टा है विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा भी है, लार्जेस्ट है और प्रोग्रेसिव भी है, मतलब ये लगातार बढ़ भी रहा है और भी बड़ा हो रहा है। ये बनाया किसके जाता है? गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों के माध्यम से इसका निर्माण होता है। सुन-, सुंदरबन डेल्टा में जो टाइगर्स होते हैं उनकी खास बात होती है, खास बात क्या होती है, वो बेहतरीन स्विमर होते हैं। क्यों? क्योंकि सुंदरबन डेल्टा क्या है, मैंग्रोव है। मैंग्रोव क्या होता है, पानी में उगी हुई वनस्पति है तटों के किनारे, यानी जो खारे पानी में या जो सॉल्ट वाटर होता है वहाँ उगी हुई कुछ स्थलीय और जो एक्वेटिक रीजन में, यानी जैसे समझ लीजिए कि ये लैंड है और इधर ये वाटर बॉडी है, जैसे ये इंडिया की ज़मीन है और इधर बंगाल की खाड़ी है, तो इस बीच वाले क्षेत्र में, यानी इकोटोन बोलते हैं इसे, यानी दो पारिस्थितिकी क्षेत्रों का या दो इकोसिस्टम का बीच का जोन होता है उसे इकोटोन बोलते हैं। तो मैंग्रोव होते हैं वो एक तरीके से इकोटोन है, क्योंकि वो जल और स्थल दोनों जहाँ मिलते हैं आपस में उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो यहाँ क्या होता है कि जब भी इस समुद्र, इस बंगाल की खाड़ी में ज्वार आता है तो पानी यहाँ आ जाता है, और कम से कम दिन में दो बार ज्वार तो आते हैं, तो दो बार पानी ऊपर आएगा, यहाँ इस सुंदरबन में आ जाता है। तो ये बात ध्यान रखने वाली है। और यहाँ टाइगर्स का पाया जाना अपने आप में एक बड़ी ही खूबसूरत बात है और एक अचंभे वाली भी। क्यों? क्योंकि Tiger कंडीशन कैसी है, क्योंकि लगातार पानी भरा रहेगा तो एकदम कीचड़ वाली मिट्टी बन जाएगी, मडी सॉइल है। और क्या है कि यहाँ पर जो मैंग्रोव की जो जड़ें होती हैं, मैंग्रोव की जड़ों को न्यूमेटोफोर्स कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं मैंग्रोव की जड़ों को? न्यूमेटोफोर्स, क्योंकि ये जड़ें ज़मीन में नहीं होती बल्कि जड़ें ऊपर की तरफ निकली रहती हैं।
तो इन जड़ों में फंस इन ये जड़ें आपस में इतनी उलझी हुई होती हैं कि कोई व्यक्ति इसमें से पार हो तो बहुत मुश्किल है। तो ये Tiger वाइगर निकलते कैसे होंगे उसमें से, ठीक है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि यहाँ दिन में दो बार पानी आ जाता है, क्योंकि किसी भी स्थान पर दो बार ज्वार आता है, टाइड आता है। ज्वार, ज्वार का मतलब पानी के ऊपर उठना तटों की तरफ, महासागरों से या सीमांत सागरों से, ठीक है। तो अब बात करते हैं Tiger की। Tiger कौन है? Tiger हमारा नेशनल एनिमल है, राष्ट्रीय पशु है, ये सब लोग जानते होंगे, ठीक। और जो फूड चेन होती है, फूड चेन में इसे टॉप लेवल पर होता है, क्योंकि जैसे फूड चेन में क्या होता है, फूड चेन पर, फूड चेन में क्या होता है, पहले लेवल पर जो प्राथमिक जो पोषण स्तर होता है, प्राइमरी ट्रॉफिक लेवल होता है, उसमें प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं, हरे पेड़ पौधे होते हैं। फिर उसके बाद यानी पहले उत्पादक होते हैं, फिर प्राथमिक उपभोक्ता यानी शाकाहारी, प्राइमरी कंज्यूमर, फिर उसके बाद मांसाहारी, फिर उसके बाद सबसे टॉप लेवल पर सर्वाहारी, फिर उसके बाद भी हाई कॉर्निवोरस या उच्च मांसाहारी। तो जो Tiger है वो उच्च मांसाहारी, यानी इस फूड चेन में अगर टोटल फूड चेन देखी जाए कनेक्ट करके तो टॉप लेवल पर आता है, क्योंकि वो सबको खा जाता है, टॉप कॉर्निवोर्स है, ठीक है, उच्च मांसाहारी है। और यदि हमको Tiger बचाना है तो ज़रूरी है कि हमको पूरी फूड चेन बचानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि पहले हमारे पास उत्पादक होंगे तभी तो प्राथमिक उपभोक्ता पैदा होंगे, शाकाहारी होंगे। जब शाकाहारी होंगे रहेंगे तभी तो मांसाहारी पनप पाएंगे, जब ये मांसाहारी पनपेंगे तभी उच्च मांसाहारी पनप पाएंगे। क्योंकि उच्च मांसाहारी को जीवित रखने के लिए ज़रूरी है कि पूरी फूड चेन का हम लोग संरक्षण करें। इसीलिए Tiger को अम्ब्रेला स्पीशीज़ कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि यदि हम Tiger को संरक्षित करते हैं, यानी कोई भी स्पीशीज़ अम्ब्रेला स्पीशीज़ कहलाती है, यदि उसको संरक्षित किया जाए तो बाकी की पूरी फूड चेन को हम लोग को कंजर्व करना पड़ेगा, क्योंकि टॉप पर जो रहते हैं उनको अम्ब्रेला स्पीशीज़ कहते हैं। और इंडिया में क्या है, पूरे विश्व में कुल मिलाकर के बाघों की संख्या बहुत कम है, लगभग पैंतीस सौ है। और पैंतीस सौ में से लगभग दो हज़ार अठारह की Tiger सेंस के सेंसस के अनुसार उनतीस सौ सड़सठ यानी टू नाइन सिक्स सेवन बाघ तो इंडिया में ही हैं सिर्फ। कहाँ है? इंडिया में ही हैं। और जिन जिन देशों में इंडिया के अलावा बाघ पाए जाते हैं वो कौन कौन से देश हैं? एक तो बांग्लादेश है, दूसरा भूटान है, कंबोडिया है, चाइना है, इंडोनेशिया है, लाओस, पीडीआर है, मलेशिया है, म्यांमार है, नेपाल है, रशिया फेडरेशन है, थाईलैंड और वियतनाम है। इन सभी देशों को, मेरे ख्याल से तेरह देश हैं ये, आप लोग गिन सकते हैं आराम से, तेरह हैं। इन तेरह देशों को हम लोग Tiger रेंज कंट्री बोलते हैं। Tiger रेंज कंट्री का मत, रेंज कंट्री का मतलब होता है जिन जिन देशों में वो फैला हुआ है, यानी Tiger की रेंज किन किन कंट्री तक है, इसलिए उसको रेंज कंट्री बोलते हैं, ठीक है। तो ये हुआ Tiger रेंज कंट्री। तो Tiger रेंज कंट्री में सबसे ज़्यादा बाघ कहाँ पाए जाते हैं? इंडिया में पाए जाते हैं सबसे ज़्यादा। और इंडिया के इन इंडिया के आसपास के जो देश हैं इनमें भी पाए जाते हैं कुल मिलाकर के। इंडिया के विशेषकर पांच क्षेत्र ऐसे हैं जिन्हें हम फाइव Tiger लैंडस्केप के रूप में नामित कर सकते हैं। यानी पांच क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ Tiger विशेष रूप से पा, पाया जाता है इंडिया में। वो कौन कौन सा है? एक तो हिमालय की शिवालिक रेंज और गंगेटिक प्लेन में, ठीक है। उसके बाद मध्य भारत में, सेंट्रल इंडिया में, क्योंकि Tiger स्टेट के नाम से मध्य प्रदेश को जाना जाता है और मध्य प्रदेश में ही सबसे ज़्यादा बाघ भी हैं फिलहाल।
पहले मध्य प्रदेश में, दूसरे नंबर पर कर्नाटक है, तीसरे नंबर पर उत्तराखंड है। नई Tiger सेंसस के अनुसार दो जो मई 2019 में रिलीज हुई थी, ये बात ध्यान रखें। अब देखते हैं हम लोग ग्लोबल Tiger डे के बारे में। तो ग्लोबल Tiger डे को 2010 से मनाया जा रहा है और ये 29 जुलाई को मनाया जाता है। एक्चुअल में हुआ क्या था कि 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में, ये रशिया का एक प्रमुख शहर है सेंट पीटर्सबर्ग, यहाँ इस सेंट पीटर्सबर्ग में विश्व के इस Tiger रेंज के कंट्री ने एक मीटिंग बुलाई थी। देखो ये लिखा है ना, थर्टीन Tiger रेंज कंट्री है टोटल, ठीक है, यानी तेरह देशों में ही, पूरे विश्व में तेरह देशों में ही Tiger पाया जाता है सिर्फ, और वहीं उन्हीं देशों में जो हम लोगों ने भी चर्चा की है। इस सेंट पीटर्सबर्ग में मिले और टाइगर्स की घटती संख्या को लेकर के काफ़ी चिंतित थे। काफ़ी चिंत इसी चिंता को लेकर के इन्होंने एक प्लान बनाया। क्या प्लान बनाया कि हम 2022 तक, जो अभी 2010 में जितनी जनसंख्या थी जिस देश में, जिस देश में जनसंख्या जितनी थी टाइगर्स की 2010 में, इन लोगों ने टारगेट रखा इस समिट में कि हम उस जनसंख्या को 2022 तक डबल कर लेंगे, ठीक है। तो इंडिया ने तो लगभग डबल कर लिया, क्योंकि इंडिया में जब 2010 में जब ये की गई थी तो 1406 के आसपास थे, ठीक है, 1406, फिर उसके बाद 2226 हुए, फिर उसके बाद उनतीस सौ सड़सठ हुए, तो इंडिया ने लगभग डबल कर लिया, लेकिन बाकी देशों की कोई पता नहीं है। ये जो प्लान जो सेंट पीटर्सबर्ग में समिट में अपनाया गया था, इस प्लान को कहा जाता है टी इंटू टू, यानी Tiger को दोगुना करना है। ये बात ध्यान रखें, टी इंटू टू का मतलब Tiger को दोगुना करना है। कब तक करना है? 2022 तक। कब क्या, कब के किस आधार वर्ष पर? 2010 में। 2010 में जनसंख्या इतनी थी सभी देशों का, उसको अपने अपने यहाँ दोगुना करना है, जिसमें से इंडिया सक्सेस है फिलहाल, ठीक है। तो यही 29 जुलाई को ग्लोबल Tiger डे के रूप में मनाए जाने का निर्णय भी लिया गया। तो 29 जुलाई आएगी तो विश्व Tiger दिवस मनाएगा। अब देखते हैं भारत में Tiger सेंसस के बारे में, यानी Tiger की गणना जब की जाती है तो भारत में जो Tiger सेंसस कराने का काम करता है वो NTCA करता है, नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी, यानी राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण। और ये प्रत्येक चार साल पर कराता है। 2006 में कराई थी, फिर 2010 में कराई, फिर 2014 में कराई, फिर 2018 में कराई, तो 18 के आंकड़े 19 में रिलीज हुए, ठीक है। तो कुल मिलाकर के चार, अभी तक कुल चार Tiger सेंसस कंडक्ट हो चुकी हैं। कंडक्ट कौन कराता है? नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी, जो एक स्टेचुरी बॉडी है, एक सांविधिक निकाय है, क्योंकि इसे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर यानी वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत स्थापित किया गया था NTCA को। हम लोग जस्ट थोड़ा आगे देखेंगे भी। वर्तमान में इंडिया में बाघों की संख्या कितनी है? उनतीस सौ सड़सठ, और सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, उसके बाद कर्नाटक में है, उसके बाद उत्तराखंड में है। अभी तक इंडिया ने कुल चार Tiger सेंसस कर चुके हैं, आ, कर, आ, कंडक्ट किए गए हैं इंडिया में अभी तक चार बार बाघों की गणना हो चुकी है कंप्लीट। अब जो आगे होगी वो 2022 में होगी, क्योंकि 2018 में हुई थी पिछली, 2022 में होगी पाँचवीं, वो पाँचवीं होगी। 2018 की जो चौथी Tiger सेंसस थी वो ऐसी पहली सेंसस थी जिसमें एम स्ट्रिप्स का यूज किया गया था।
एम स्ट्रिप्स। और इस एम स्ट्रिप्स को यूपीएससी ने 2017 में पूछा था, क्योंकि ये काफ़ी खबरों में था एक मोबाइल एप्लीकेशन। शायद ही पहली बार ऐसा देखने को मिला जब किसी मोबाइल एप्लीकेशन को यूपीएससी ने पूछा था, क्योंकि ये Tiger से संबंधित था, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया था। और Tiger जो फोर्थ Tiger सेंसस थी यानी 2018 में जो कंडक्ट कराई गई थी, उसकी एक खास बात और थी कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया था, यानी जो पूर्वोत्तर भारत था, इससे पिछले की तीन Tiger सेंसस में उसे कवर नहीं किया गया था, लेकिन जो चौथी Tiger सेंसस कराई गई 2018 में, उसमें उत्तर पूर्वी भारत को भी कवर किया गया था। ये और ख़ास बात रखने वाली बात है। और एम स्ट्रिप्स मोबाइल एप्लीकेशन का भी चौथी जनगणना में ही प्रयोग किया गया था। इससे पहले जो Tiger की जनगणना होती थी वो फुटप्रिंट के आधार पर होती थी, यानी Tiger कहाँ कहाँ गए हैं तो उनके पद चिन्हों के आधार पर होती थी, देखते थे कितने निशान बने हुए पैरों के, इस आधार पर या मोबाइल के थ्रू या फिर कैमरे के थ्रू होती थी। अब Project Tiger के बारे में देखते हैं। तो Tiger को, Tiger का संरक्षण करने के लिए भारत सरकार ने शुरुआत से कदम उठाने का प्रयास किया है और विशेषकर तब एक बहुत बड़ा एक इनिशिएटिव लिया जब अप्रैल 1973 में इंदिरा गांधी के कार्यकाल में Project Tiger को लॉन्च किया गया था। और Project Tiger जब लॉन्च किया गया था तब भारत में कुल नौ Tiger रिजर्व थे। यानी टाई, Tiger रिजर्व का मतलब होता है ऐसे संरक्षित क्षेत्र जिसमें विशेष रूप से हम Tiger को ही संरक्षित करना चाहते हैं। क्यों संरक्षित करने का काम क्यों किया गया? क्योंकि Tiger की जनसंख्या एक तो वैसे ही बहुत जल्दी से कम हो रही थी, वैसे ही भारत का नेशनल एनिमल है और हमारा नेशनल एनिमल ही चला जाए या विलुप्त हो जाए तो स्थिति क्या होगी, हमारे ऊपर लानत है ना, फिर तो काम ख़त्म है हमारा। और अब फ़िलहाल क्या है, यानी जब ये Project Tiger अप्रैल 1973 में स्टार्ट हुआ था तब तो जन, तब तो नौ Tiger रिजर्व थे इंडिया में, लेकिन अब Tiger रिजर्व की संख्या बढ़ करके पचास हो गई है। ठीक है, तो कहाँ किस देश में, कहाँ किस राज्य में कितने Tiger रिजर्व हैं, ये आप इंटरनेट पर जा करके या फिर आपके पास कोई एनवायरनमेंट की बुक हो तो आप उससे कर सकते हैं, जैसे कि या तो शंकर आई ए एस की होगी या फिर परीक्षा वाणी जो भी हो आप उससे कर सकते हैं, या फिर आप कहें तो हम भी प्रोवाइड करा सकते हैं। ठीक, और ये टोटल कितने राज्यों में फैला हुआ है? ये टोटल अठारह राज्यों में फैला हुआ है। यूपीएससी ऐसे स्टेटमेंट पूछती है क्या, जैसे हम लोग सोचेंगे कि अरे Tiger तो पूरे देश में होंगे, पूरे देश में नहीं है, पूरे देश के राज्य कितने हैं, टोटल अट्ठाईस राज्य हैं। ठीक है, अट्ठाईस राज्यों में से सिर्फ अठारह राज्यों में ही हैं। तो आपको ये याद नहीं रखना है कि वो अठारह राज्य कौन से हैं, बल्कि आपको ये याद रखना है कि वो दस राज्य कौन से हैं जिनमें Tiger नहीं है। ठीक है, तो ऐसे तैयारी करो ना कि पूरा याद करो, बल्कि वो याद करो जो जिसमें नहीं है। तो जब जिसमें नहीं होगा, बाकी को जो बचेगा उसमें ही होगा ना। ठीक, और जो कैलाश सांखला था Project Tiger के, ये इनको पहला डायरेक्टर बनाया गया था कैलाश सांखला को इंदिरा गांधी के कार्यकाल में ही, इसीलिए कैलाश सांखला को Tiger मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। तो ये फैक्ट जरा ध्यान रखें कि वो वनडे एग्जाम में या पीसीएस वगैरह में ऐसे पूछ ले जाते हैं। अब नेशनल Tiger कंजर्वेशन अथॉरिटी की हम लोग बात करते हैं।
नेशनल Tiger अथॉरिटी कंजर्वेशन का जो मुख्य काम है वो क्या है? Tiger की जो सेंसस है उसको कंडक्ट कराना, Tiger संबंधित पॉलिसी बनाना, सरकार को सलाह देना, या फिर उन क्षेत्रों में अगर कोई प्रोजेक्ट लागू हो रहा है तो उन सब के बारे में सरकार को सलाह देता रहता है। NTCA, NTCA को स्थापित किया गया था 2005 में, ध्यान रखें NTCA को स्थापित किया गया 2005 में, लेकिन सरकार के कार्यकारी प्रस्ताव से या एग्जीक्यूटिव प्रपोजल से स्थापित किया गया था, किसी कानून के तहत नहीं किया गया था या किसी लॉ के तहत नहीं। लेकिन हुआ क्या बाद में, क्या हुआ कि उन्नीस सौ यानी जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यानी जो उन्नीस सौ बहत्तर में 1972 का जो एक्ट है, इसको 2006 में अमेंडमेंट किया गया और अमेंडमेंट के जरिए फिर इस NTCA को स्टेचरी बॉडी का दर्जा दिया गया, क्योंकि जब भी कोई बॉडी को स्टेचरी बॉडी का दर्जा मिल जाता है तो उसको ज़्यादा पावर हासिल हो जाती है। जैसे नीति आयोग है, नीति आयोग का स्टेचरी बॉडी नहीं है, ना ही वो संवैधानिक बॉडी है, ना ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो एक एग्जीक्यूटिव प्रपोजल के आधार पर स्थापित की गई है, ठीक है। तो नीति आयोग के पास उतनी शक्तियाँ नहीं हो सकती जितनी कि जैसे सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है उसके पास उस क्षेत्र में। तो कुल मिलाकर के जो स्टेचरी बॉडी होती है या फिर जो संवैधानिक बॉडी होती है उनके पास ज़्यादा पावर होती हैं, तो ज़्यादा पावर मिल पाए इसीलिए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को अमेंडमेंट किया गया, उसमें संशोधन किया गया और 2006 में इसको स्टेचरी बॉडी का दर्जा दे दिया गया इस एक्ट के तहत। तो ये अगर आपसे पूछा जाए कि किस कानून के तहत स्थापित की गई है NTCA, तो ध्यान रखें किस कानून के तहत, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है। इसको स्थापित किया गया 2005 में और इसकी स्थापित करने की जो सिफारिश की थी वो की थी इंडिया में एक Tiger टास्क फोर्स गठन किया गया था उस समय, तो उसने इसको आ, सिफारिश की थी कि इसको स्थापित किया जाए। तो चलिए आज हम लोगों ने कई टॉपिक देख लिए हैं, देख लेते हैं फिर से कि हमने कौन कौन से टॉपिक रिवाइज पढ़ लिए हैं, कौन कौन से देखे हैं, जिससे कि आप लोग रिवाइज हो जाएगा आपके दिमाग में। तो पहला हम लोगों ने देखा है stringency index, दूसरा देखा हमने Kailash Mansarovar Yatra, लिपुलेख या नाथुला होकर के आप कहीं भी होकर जा सकते हैं। फिर Tiger के बारे में देखा, Project Tiger देखा, NTCA देखा, सुंदरबन डेल्टा के बारे में जानकारी प्राप्त की और भी हम लोगों ने बहुत कुछ जानकारी प्राप्त की। तो आज के लिए इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। यदि आपको ये पसंद आया हो करंट अफेयर एनालिसिस तो आप वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।